आज गाजर का हलवा बनाएँगे, वो भी ना गाजर को ग्रेट करना है, ना उसमें कोई मावा डलेगा, ना ही चीनी डलेगी। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, पसंद आए शेयर ज़रूर कीजिएगा। या एक छोटा चम्मच मैंने घी डाल दिया कुकर में तो कुकर में बनाऊँगी मैं गाजर का हलवा। गाजर को मैंने ग्रेट नहीं किया है, गाजर को मैंने पील करके अच्छे से इसके ना इस तरह से गोल गोल पीसेस कट कर लिए हैं। तो पीसेस काटना आसान है, ग्रेट करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो आप इस तरह से पीसेस कट कर लीजिए। दो मिनट ना इसको हम भुन लेंगे घी में, दो से तीन मिनट धीमी आंच पे। बस थोड़ी देर भुनना है, उसके बाद इसमें डाल देना है दूध। तो लगभग दो कप दूध, ये आधा किलो मैंने गाजर ली थी, इस पर दो कप दूध एकदम पर्याप्त है। अब क्या करना है, बस थोड़ा सा हिला दिया मैंने। अब कुकर का ढक्कन बंद करना है और इसको हम लगा लेंगे सीटी। तो मीडियम फ्लेम पे आप तीन सीटी इसमें लगा लीजिएगा, गाजर बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी। तो बस उसके बाद मैं खोल लेती हूँ, कुकर ठंडा हो चुका है अच्छी तरह से। और गाजर आप देख पा रहे होंगे एकदम सॉफ्ट मैशी सी हो चुकी है। तो बस हमें क्या करना है, अब गैस को वापस से ऑन करना है और इसको ना दूध को पूरा पका देना है और गाजर को भी ना मैश करते जाना है। तो फटाफट से प्रोसेस हो जाता है। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कौन सी सिटी से मेरा वीडियो देख रहे हो और प्लीज़ वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा, पसंद आ रहा हो तो कमेंट में यमी ज़रूर टाइप कीजिएगा। और यहाँ पे मैं डाल दूँगी इलायची पाउडर वन फोर टी स्पून जितना और अच्छे से मैंने इसको मिला दिया। दूध भी बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है। इसमें मैं डाल दूँगी शुगर फ्री पाउडर। तो मैं चीनी का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, तो जिनको डायबिटीज़ है तो आप ये वाला हलवा बना सकते हो। तीन बड़े चम्मच जितना शुगर फ्री पाउडर मैंने लिया है। कोई अच्छी ब्रांड का आप शुगर फ्री पाउडर लीजिएगा, ऑनलाइन आप परचेज़ कर सकते हो इसे। तो जब आपका हलवे खाने का मन हो और आप चीनी नहीं खा पा रहे हो तो इस तरह से थोड़ा सा हलवा बना सकते हो। और कुछ ड्राई फ्रूट्स मैंने ना साइड में रोस्ट कर लिए थे घी डाल के, काजू और बादाम। तो ये ऑप्शनल है, डालेगा तो अच्छा ही है, नहीं डालेंगे तो भी चलेगा। तो हमारा जो हलवा है बनकर बिल्कुल तैयार है। गैस को कर लेती हूँ मैं बंद। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी, पसंद आई तो कमेंट में यमी ज़रूर टाइप कीजिएगा। Thanks for watching. जय श्री गणेश, वाहेगुरु जी।